क्या आपको पता है एक घर में सबसे ज़्यादा और्गनाइज क्या होना चाहिए गैस करो जी हां किचन किचन एक ऐसी स्पेस है जो घर की सबसे ज़्यादा मदद करती है और्गनाइज होने में आज मैं ये वीडियो आपको बता रहा हूं और बना रहा हूं अबाउट दे किचन सिंक उससे पहले हाई मेरा नाम शशांग जेन विल्कम बैक टू मैं चैनल वडोफा अगर अभी तक आप में मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए बैल नोटि सब्सक्राइब करना चाहिए और अगर कर रहे हैं तो कौन से अरिया में किस टाइप का सिंग होना चाहिए अगर आपको किचन के सिंग के बारे हम पता करना है तो यह पांच टिप्स जरूर ध्यान रखिए सबसे पहली है किसन के सिंग का स्टाइल क्या है क्या ये single bowl है क्या ये double bowl है क्या ये single bowl with drain है या ये double bowl with drain है तो अगर आप कोई भी sink choose कर रहे है तो सबसे पहले ये identify कर लो कि sink का type and style क्या है ये सबसे ज़रूरी है उस space को define करने के लिए for example अगर आपके बस parallel shape kitchen है तो मैं suggest करूँगा कि single bowl ले लिजिए क्योंकि आपकी space counter खराब हो जाएगा अगर आपके बस थोड़ी सी ज़्यादा space है तो single bowl plus drain ले लिजिए उसके अंदर बरतन गीले रखने में असानी होती है अगर आपके बस L shape kitchen है तो आप double bowl भी ले सकते हैं क्योंकि double bowl थोड़ी ज़्यादा space लेता है पर वो L shape kitchen में perfectly fit हो जाता है अगर आपकी U shape kitchen है तो आप अराम से double bowl plus drain भी ले सकते हैं या single bowl plus drain sink भी ले सकते हैं तो सबसे वहले kitchen के sink का style चूज़ कर लीजिए फिर असान हो जाएगा कि किस तरीकी का sink उसमें लगाना है My second tip for today is edges जो sink की edges हैं उसको आपको check करना है कि क्या ये round हो सकता है या फिर square हो सकता है या semi-sphairing types हो सकता है सब के अपने-पने advantages है Again ये depend करता है आपके बस kitchen में space कितनी जादा है अगर आप एक oval sink या round edge ले लोगे तो वो जादा space खराब करता है on the slab अगर आपके बस वो space हो तब ही आप वो लेना पर उससे फाइदा ये होता है कि कोने में जो food के particles होते हैं या चोटा गंदगी होती है वो नहीं रुपती है अगर ये ही आपके बस space है तो मैं बोलों को corner edges या जो sharp edges corner edges होती है वो आप ले सकते हो sink के अंदर उससे फाइदा किया है ये clean look लगता है ये थोड़ा more modern लगता है more geometrical लगता है और थोड़ा सुन्दर लगता है तो आजकल जो SSK sinks आते हैं या marble sink आता है दोनों के अपने अलग अलग pros and cons है जो भी मैं बात करूँगा पर इसमें दोनों तरीके के आते हैं आप edges corner में भी ले सकते हो और आप edges को round भी ले सकते हो मेरा तीसरा tip आज का है material ये बहुत ही important topic है मैं बोलूंगा जिसको आपको ध्यान रखना है कि आपका kitchen sink का material क्या हो for example stainless steel is a very common method in India and I'm sure लोग world में भी इसको काफी जादा use करते हैं इसके भी दो तीन तरीके के आते हैं one is 202, one is 304 and another one is 316 सबकी अपनी cost का difference है और सबकी अपनी usage का difference है तो ये एक तरीकी का sink हो गया which is called a stainless steel अब इसके अंदर भी जैसे कि मैंने भी पीछे बताया square edges, oval edges या cylindrical edges भी आती है दूसरा type का sink आता है which is marble look alike या marble तो जैसे कि आपने आजकल देखा होगा कि मैंने वीडियो भी बनाए हैं quartz करके material यूज किया जाता है on the slab अगर आप quartz का material यूज कर रहे हो और अगर आपका budget permit करता है तो आप quartz का ही sink भी use कर सकते हो तो ये sink एक तो देखने में सुन्दर लगता है और overall feel को match करता है ये similar color में भी मिल सकता है या इसका complimentary या contrasting color भी आप ले सकते हो तो ये again third element है जो आपको ध्यान रखना है while choosing the kitchen sink मेरी चौती पांचवनी चौती element of tip है कि अपने sink तो बहुत अच्छा ले लिया अगर उसके साथ tap कैसा है तो ये दोनों ना synchronize करते है for example अगर आपने tap उपर लगाया है which is on the wall क्योंकि ultimately आपको kitchen में dishes को दोना है आपको उसमें से हात नहीं दोने है तो आपको ये भी बड़ा ध्यान रखना होगा कि आपने जो sink लिया नीचे single bowl लिया double bowl लिया single with drain लिया double with drain bowl लिया तो उसके ताप कैसा लिया अगर wall mounted tap है तो कैसा है table mounted extended tap है तो कैसा है तीसरे तरीके का अगर arm extended tap है जिसका arm extend हो जाता है तो कैसा है इन सम्में भी जैसे मैंने बुला अपने अपने pros and cons भी है तो ऐसा नहीं है कि आपने कोई भी tap लगा दिया और वो काम सही करने लगेगा नहीं आपको यह tap भी सोचके लगाना है या अपने designer से पूछके लगाना है कि मैं किस तरीके का tap लगाऊं कि जिससे की बरतन दुलने में असानी हो मेरा पांचमा और आज का सबसे important tip while choosing the kitchen sink is measure your height तो लोग यह भी बहुत बड़ी गलती करते हैं अगर आप dishwasher लगा रहे हो तो dishwasher और sink की height उपर नीचे हो जाती है क्योंकि dishwasher एक standard size में आता है और sink को आप उपर नीचे कैसे भी लगा सकते हो तो जब आप sink चूज करो उसके साथ dishwasher भी चूज कर लो अगर आपको लगाना है जिससे कि आपका उसका level और उसकी height है वो match कर जाए अगर उसकी height में difference आता है तो दो problems है पहली बात तो look नहीं अच्छा आता वो एक uneven surface दिखता है एक ऐसा element of block दिखता है और दूसरा उसमें हमेशा गंदगी फसी रहती है और height जितनी जादा हो I mean standard height के मताबिक ही होनी चाहिए जितनी जादा आपकी kitchen counter slab की height है वह ही होनी चाहिए अगर वो है तो आपका kitchen sink का काम perfect होगा पर इसमें ये भी ध्यान रखना है कि अगर आप dry area में sink लगा रहे हो या वेट area में sink लगा रहे हो मैंने अपने कुछ kitchen के बाहर हो सकता है या utility area में हो सकता है अगें ये depend करता है कि आपकी पर space कितनी है अंदर kitchen में और kitchen के बाहर उसके मताबिक आप इसे choose कर सकते हैं whether single bowl dry में या double bowl wet में ये basic tip है जो मैं सबको बोलता हूँ कि single bowl लिलो dry area में double bowl लिलो wet area में मेड्स वगेरा उन लोगों को आदत है दिस्वर तरीके से बर्तन दोने की तो आराम से मापर दो सकते हैं और आप अंदर उसकों सुन्दर तरीके से एक dry तरीके से अपने sink को maintain कर सकते हो आपको मेरे पांचों tips और ट्रिक जो मैंने kitchen sink को choose करने के लिए बताएं हैं अच्छे लगे हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा मैं बहुत सारी वीडियो आपके लिए बना रहा हूं अगर आप अपना घर बना रहे हैं या डिजाइन कर रहे हैं इंटीर करने झाते हैं या झाते हैं